नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज जो है हम लोग फिर से दृष्टि IAS की जो बुक हम लोग कर रहे हैं उसका ये दूसरा video है। आज हम लोग इसमें पेज नंबर चार से पेज नंबर आठ तक को कवर करेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया हुआ था कि अभी हम लोग प्राचीन इतिहास कर रहे हैं, तो उसी के क्रम में जो है ये सारा पेज आगे हम लोग करेंगे आठ पेज तक, चार पेज से आठ पेज। इससे पिछले video में जो है हम लोगों ने पेज नंबर एक दो तीन कर लिया है, तो आप लोगों ने अगर नहीं देखा है तो video देख लें, क्योंकि इसमें जितने भी अंडरलाइन सेंटेंस हैं या कोई वर्ड है वो एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ऑलरेडी ये एग्ज़ाम में कई बार पूछे जा चुके हैं। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए आप देखते हैं इसमें कि क्या कुछ है इस पेज नंबर चार में। तो क्या रहा है, इलाहाबाद के कोल्डिहवा से चावल का प्राचीनतम साक्ष्य मिला है। कई बार पूछा जा चुका है कि चावल का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला है। तो इलाहाबाद के पास कोल्डिहवा नाम का एक जगह है जहाँ से चावल का प्राचीनतम साक्ष्य मिला है। आइए आते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है इसमें देखते हैं। आप यहाँ देखेंगे ये बॉक्स बना हुआ है, तो ये बॉक्स वाला जितने भी हैं उसको ज़रूर करना है। क्या कह रहा है इसमें, नवीनतम खोज के आधार पर, ये नवीनतम खोज के आधार पर लहुरा देव संत कबीर नगर, ये उत्तर प्रदेश में है, भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल है। भारत में सबसे प्राचीनतम कृषि वाला जो स्थल है वो लहुरा देव है, जो संत कबीर नगर के पास उत्तर प्रदेश में है। और अभी आपने क्या देखा है कि चावल का प्राचीनतम साक्ष्य भी उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद से ही मिला हुआ है। तो इसको ज़रूर याद रखेंगे, खासकर यूपी पीसीएस वाले और बिहार पीसीएस में भी कई बार ये पूछा जा चुका है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे ताम्रपाषाण संस्कृतियाँ में काफ़ी सारी चीज़ें हैं, उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, जहाँ जहाँ इम्पोर्टेंट है वो मैंने लगा दिया हुआ है। तो क्या है वो चीज़ कि इसमें जो है चित्रित मृदभांड का उपयोग भी सर्वप्रथम ताम्रपाषाण काल में ही शुरू हुआ है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस काल में चित्रित मृदभांडों का उपयोग किया गया है, तो वो होगा ताम्रपाषाण काल। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में भी हम लोगों ने कई बार बहुत कुछ पढ़ चुका है। तो इसका जो है एक बार सीमा जरूर याद कर लें आप, ये एक सीमा निर्धारण वाला है, क्योंकि कई बार पूछा गया है कि हड़प्पा सभ्यता का विस्तार उत्तर में मांडा, जो जम्मू कश्मीर चिनाब नदी के पास है, दक्षिण में दैमाबाद महाराष्ट्र, पूरब में आलिम आलमगीरपुर जो मेरठ हिंडन नदी के पास है, और पश्चिम में यहाँ पे देखेंगे आप जो है सूत सूतकांगेडोर जो बलूचिस्तान में पड़ता है। तो ये इसका जो है सिंधु सभ्यता का जो है क्षेत्रफल था, मतलब कहाँ से कहाँ तक ये फैला हुआ था।
चलिए, अब यहाँ क्या दिया हुआ, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात हड़प्पा स्थल के सर्वाधिक स्थल गुजरात में खोजे गए हैं। ये भी कई बार पूछा जा चुका है, तो मैंने पहले ही बोला है बॉक्स वाला करना है। उसके बाद आप आगे देखिए ये वाला पॉइंट कि धौलावीरा नगर एक ऐसा नगर था जो तीन भागों में विभाजित था। उसमें एक दुर्ग था, एक मध्यम नगर था और एक निचला नगर था। ये जरूर याद रखेंगे आप। कालीबंगा का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियाँ। कालीबंगा एक हड़प्पाकालीन स्थान, एकमात्र हड़प्पाकालीन स्थल था जहाँ का निचला शहर भी दीवार से घिरा हुआ था। नहीं तो हड़प्पा का जितना भी शहर था उसमें निचला जो है खुला हुआ रहता था, दीवार से घिरा हुआ नहीं रहता था। केवल कालीबंगा ऐसा है। तो एग्जाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। कालीबंगा से अलंकृत ईंट तथा लकड़ी के नाली के साक्ष्य मिलते हैं। चंद्रहुरो एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ पे वक्राकार ईंट मिला है। चंद्रहुदरो में वक्राकार ईंट का जो है प्रमाण मिला है और कहीं नहीं मिला है। और यहाँ देखेंगे आप कालीबंगा से जुता हुआ खेत मिला है, ठीक है। तो जुता हुआ खेत कालीबंगा से, कालीबंगा से ही निचला शहर दुर्ग में बना हुआ है, ठीक है। धौलावीरा एक ऐसा शहर था जो तीन भाग में बटा हुआ था। ये सारी बातें याद रखेंगे। यहाँ देखेंगे अब क्या, लोथल एवं रंगपुर में धान की भूसी का साक्ष्य मिला हुआ है। प्राचीनतम चावल का साक्ष्य कोल्डिहवा से, धान की भूसी का साक्ष्य जो है आपको मिला है लोथल से। तो इन बातों का ध्यान रखेंगे, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है कि कहाँ पे चावल का साक्ष्य मिला था, कहाँ पे धान का भूसी मिला था। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। लोथल से एक गोदीवारा प्राप्त हुआ है। लोथल से गोदीवारा मतलब क्या होता है, डॉक यार्ड बोलते हैं इंग्लिश में इसको, मतलब कि यहाँ पे नौसेना के लिए जो है, तो ये हम इससे पता लगा सकते हैं कि लोथल में जो है व्यापार जो है नौसेना के मतलब जल माध्यम से भी होता था। चलिए अब आगे देखते हैं अगले पेज की ओर। जी दोस्तों, अगले पेज की ओर आते हैं। यहाँ पे देखते हैं कि हड़प्पा से जो है आर सैंतीस कब्रिस्तान मिला है। और क्या क्या है, ये बॉक्स जरूर करना है कि सोना कहाँ से आया, चांदी कहाँ से आया, लाजवर्त कहाँ से आता था, ये सब चीज़ याद रखना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। तो ये बॉक्स वाला मैंने पहले ही बोला है, बॉक्स वाला करना ही करना है आप लोगों को कि सोना कर्नाटक से, अफगानिस्तान से, ईरान से, है ना, इस तरह से गोमेद सौराष्ट्र से, हम्म, और ये तांबा खेतरी से, इस तरह से। अब देखेंगे क्या कह रहा है अगला पॉइंट, लोथल तथा कालीबंगा से युग्मित समाधान प्राप्त हुए हैं। बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम में कि युग्म समाधान कहाँ कहाँ से मिला है, तो लोथल और कालीबंगा दो जगह से आपको मिला हुआ है ये।
आगे देखेंगे लोथल और कालीबंगा से अग्नि वेदिकाएँ प्राप्त हुई हैं, यहाँ ये वाला लाइन देखेंगे। उसके बाद देखेंगे ये जो लिपि उस टाइम पे लिखी जाती थी दाएँ से बाएँ और फिर दूसरा जो ख़त्म हो जाता था तो बाएँ से फिर दाएँ, ऐसी लिपि को क्या कहते थे? बूस्ट्रोफेडन शैली कहते थे। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, आप याद रखेंगे इसको, बूस्ट्रोफेडन शैली क्या है। तो ये जो बाएँ दाएँ से बाएँ और फिर ख़त्म होने के बाद बाएँ से दाएँ जो लिखी जाती थी। ये जो हड़प्पा कालीन स्थल हैं इनके जो है आप जो है यहाँ पे ये सभी के सभी आप यहाँ पे याद रखें, सिर्फ कम से कम नहीं कुछ तो किस नदी के किनारे बसा हुआ था और इसके खोजकर्ता कौन थे, क्योंकि कई बार पूछा जा चुका है कि हड़प्पा के खोजकर्ता कौन थे, इसका किस नदी के किनारे जो है क्षेत्र था, तो ये आप याद रखें, ठीक है कि हड़प्पा रावी नदी, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी, चंदहुदरो सिंधु नदी, है ना, कालीबंगा घग्गर नदी, इस तरह से आप सारे को याद रखेंगे। इस पेज में इतना ही था, आगे चलते हैं। अब यहाँ ध्यान देंगे कि पिगट ने हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा था। तो ये कई बार पूछा जा चुका है, आप लोगों को पता भी होगा कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जो है जुड़वा राजधानी किसने कहा था। ठीक है, अब आते हैं ऋग्वैदिक काल में। तो ऋग्वेद में आर्य शब्द का उल्लेख जो है 36 बार मिलता है, ये ध्यान देना है कि कितनी बार मिलता है, 36 बार आर्यों का उल्लेख मिलता है इसमें। उसके बाद और क्या, तो ऋग्वेद में गंगा नदी का एक बार और यमुना नदी का तीन बार उल्लेख मिलता है। ठीक है, यहाँ देखेंगे। अच्छा, और आगे देखेंगे क्या है यहाँ पे कि इसकी राजनीतिक व्यवस्था जो है किस तरह से बटी हुई थी। तो कुल, ग्राम, विश्व, जन में कुल के प्रमुख को कुलप, ग्राम के प्रमुख को मुखिया, विश्व के प्रधान को विश्वपति और कबीला, जन कबीला के प्रमुख को राजन कहते थे। इस तरह से इसका बंटवारा था। और ऋग्वैदिक कालीन में पुरानी नदियों का नाम क्या क्या था, तो ये भी याद रखना है कि वितस्ता को झेलम कहते हैं, अस्कनी को चिनाब, परसुनी को रावी, विपाशा को ब्यास, सदानीरा को गंडक, सतुद्री को सतलज कहते थे। ठीक है, अब आते हैं नीचे। समिति और सभा, दो अध्यक्ष थे वहाँ पे, दो समितियाँ थी। इनके इनके जो अध्यक्ष थे तो समिति के अध्यक्ष को जो है ईशान कहते थे और स्त्रियाँ सभा और समिति दोनों में भाग ले सकती थी। तो यहाँ पे देखेंगे कि महिला को जो है समान अधिकार मिला हुआ था वैदिक काल में।
अब यहाँ पे देखते हैं, ऋग्वेद में चारागाह या बड़े जत्थे को वाज्रपति कहा जाता था, ये वाला पॉइंट। दुर्गपति के लिए पुरप और गुप्तचर के लिए स्पष्ट शब्द का प्रयोग किया गया है। उग्र नामक अधिकारी जो है अपराधी को पकड़ता था। युद्ध के कबीले, युद्ध के लिए ऋग्वेद में गविष्टि शब्द का प्रयोग किया गया, जिसमें जिसका अर्थ है गायों की खोज। ऋग्वेद के सातवें मंडल में दशराग युद्ध का जो है वर्णन किया गया है, जो परसौनी रावी नदी के किनारे बसा हुआ था। तो आयुर् अथर्ववेद सभा और समिति का जो है वर्णन है, ये, ये जो है प्रजापति के दो पुत्री के रूप में वर्णित है इसमें अथर्ववेद में। चलिए आगे देखेंगे क्या कुछ है। ठीक है, अब यहाँ देखेंगे नियोग प्रथा तथा विधवा प्रथा का प्रचलन था, किंतु बाल विवाह का प्रचलन नहीं था ऋग्वेद में। आप ये याद रखना है यहाँ पे। ठीक है, अब क्या कह रहा है, गाय को अघन्य न मारे जाने वाला माना जाता था। अच्छा, यहाँ एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि देखेंगे पहले जो है वैदिक काल में घोड़े का प्रयोग कम होता था, लेकिन यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि घोड़ा एक महत्वपूर्ण पशुधन था उस समय पे, घोड़ा महत्वपूर्ण पशुधन था, ये ध्यान रखना है। ऋग्वेद आर्यों द्वारा धातु के रूप में सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया, तो तांबे का। ठीक है, ये ध्यान रखना है। इस पेज में इतना ही है, आगे देखते हैं अगले पेज में क्या है। इस पेज के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को देख लेंगे कि इस काल में गोत्र और प्रतिष्ठ और प्रतिष्ठित हुआ। उत्तर वैदिक काल का जो काल है, जो 1000 से 600 ईस्वी पूर्व में है, उसमें जो है गोत्र जो है काफ़ी फेमस हुआ। ये वाला याद रखना है कि पश्चिम प्रतीची का राजा का नाम स्वराट था, पूर्व प्राची सम्राट था, उत्तर उदीची विराट था, मध्य में राजा का था, दक्षिण के राजा को भोज कहते थे। ठीक है, कर संग्रहित करने वाले को क्या कह, संग्रहित कहते थे, क्या कहते थे, संग्रहित कहते थे। अच्छा, और आगे देखेंगे कि आगे क्या है। इसमें अगला पॉइंट हम देखेंगे कि ये वाला पॉइंट, उत्तर वैदिक काल में हल को सीर, कृषि भूमि को सीता कहा जाता था। दोस्तों, मैंने ये जो अंडरलाइन किया हुआ है, मैंने पूरा पढ़ा है पहले, उसके बाद जो जो इम्पोर्टेंट लगा है और जो एग्ज़ाम में आ चुके हैं उसको मैं अंडरलाइन कर दिया हूँ, ताकि पूरी बुक पढ़ने के लिए आपको जो इतना जद्दोजहद ना करना पड़े। चलिए आप देखेंगे सत्यमेव जयते मुंडो मुंडकोपनिषद से लिया गया है। इस उपनिषद में जो है यज्ञ की तुलना टूटी नाव से की गई है। यम नचिकेता संवाद कितना बार पूछा जा चुका है, बीपीएससी में भी, रेलवे में भी, एसएससी में, या कठोपनिषद में है।
गार्गी याज्ञवल्क्य संवाद जो है बृहदारण्यक उपनिषद में है। ये देख लेंगे कि कुछ प्रमुख जैन धर्म के जो है तीर्थंकर उनके जन्म का चिन्ह क्या है, क्योंकि इस बार भी शायद बीपीएससी में पूछा गया था ये क्वेश्चन कि उनके ये महावीर के जन्म का या तिरसठवीं में या चौंसठवीं में ऐसे कुछ पूछा गया था कि महावीर के जन्म का चिन्ह क्या है, तो सिंह है, पार्श्वनाथ का सर्प है, अरिष्टनेमी का शंख है, ऋषभदेव का सांड है। नीचे देखेंगे ऋषभदेव और अरिष्टनेमी का उल्लेख जो है ऋग्वेद में भी है और पार्श्वनाथ इक्ष्वाकु वंश के राजा अश्वसेन के पुत्र थे। ये याद रखना है। बाकी तो आप याद रख जानते ही हैं कि त्रिरत्न वगैरह जैन धर्म में था, जैन धर्म का विश्वास किस किसमें था, तो कर्म में था, ठीक है। तो ये लोग पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे, लेकिन मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं रखते थे। ये सारी बातें आप लोगों को याद है और ये पुरानी बातें हैं, तो ये आपको याद ही होना चाहिए। चलते हैं अगले पेज को देखते हैं क्या है उसमें। दोस्तों इस पेज में काफ़ी कुछ है देखने के लिए। ऋजुपालिका नदी के तट पर जो है साल वृक्ष के नीचे कैवल्य की प्राप्ति हुई है। इनको साल वृक्ष के और बौद्ध को जो है हाँ पी, पीपल के वृक्ष के नीचे प्राप्त हुआ था। बौद्ध साहित्य में महावीर को क्या कहा गया है? देखिए निगंठनाथ पुत कहा गया है। महावीर अपने भाषा जो उपदेश है प्राकृत भाषा में दिए थे। उनका अनुयायी कौन था? उन आ, उनकी बेटी, उनके जमाई जो थे, उनके बेटी जो थी प्रियदर्शना के पति जम जमाली, उनके प्रमुख पहले अनुयायी बने। फिर उसके बाद आर्य सुधर्मा अकेला गंधर्व था जो महावीर की मृत्यु के बाद भी जीवित रहा। सम्यक ज्ञान, सम्यक ध्यान, सम्यक आचरण, ये सारे से इन सारों को जो है त्रिरत्न कहा गया था, जो अभी छियासठवीं बीपीएससी में पूछा गया है। ठीक है, अभी देखिए जैन धर्म अनिश्वरवादी है, ये ईश्वर में विश्वास नहीं रखता है। स्यादवाद और सप्तभंगी नए जैन धर्म के दर्शन है। जैन धर्म का दर्शन पूछा गया है कई बार कि क्या है स्यादवाद, किससे रिलेटेड है, या स्यादवाद और सप्तभंगी कौन से धर्म से है, तो ये जैन धर्म का दर्शन है। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार उन्नीसवें तीर्थंकर मल्लीनाथ स्त्री हैं। मल्लीनाथ जो है स्त्री है, ये देखिए ये भी याद रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। जबकि दिगंबर इन्हें पुरुष मानते हैं। ठीक है, प्रथम जैन संगति पाटलिपुत्र में स्थूलभद्र की अध्यक्षता में हुई थी। एक अन्य जैन संगति जो है वल्लभी गुजरात में भी हुआ था, जिसकी अध्यक्षता क्षमा श्रवण ने किया था। तो ये बात याद रखना है। जैन धर्म के प्राचीन साहित्य को पूर्व कहते हैं या आगम भी कहते हैं इसको। ठीक है, अब यहाँ ध्यान देंगे, ये वाला पार्ट भगवान बुद्ध का यहाँ से बौद्ध धर्म का चल रहा है। पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में उनका जन्म जो है क्षत्रिय कुल में कपिल वस्तु में हुआ था। बुद्ध से संबंधित जो प्रमुख घटना है ये भी आप याद रखेंगे कि उनका जन्म का चिन्ह है कमल, गृह त्याग है घोड़ा, फिर उसके बाद क्या कहते हैं ज्ञान प्राप्ति है पीपल का वृक्ष, बोधि वृक्ष है ना। उनका क्या था, महावीर का वृक्ष क्या था, उनका साल का वृक्ष था।
और इनका बोधि वृक्ष, जिसको पीपल का वृक्ष भी कहते हैं। अभी क्या है, इसका प्रथम उपदेश धर्म चक्र कहलाता है और मृत्यु जो है महापरिनिर्वाण कहलाता है। है, उनकी माता महामाया कौशल राजवंश से संबंधित थी। अब ये देखिए उनकी विवाह, इनका विवाह यशोधरा से हुआ है। वैशाली मालार कराम के पास उन्होंने पहली शिक्षा ग्रहण की। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कौशल श्राव अपनी की राजधानी श्रावस्ती में दिए। कौशल भी एक महाजनपद था उस टाइम पे। बुद्ध धर्म और संघ बौद्ध धर्म के ये त्रिरत्न है। महावीर का त्रिरत्न क्या क्या है? सम्यक ज्ञान, सम्यक ध्यान, सम्यक आचरण। और बौद्ध का क्या है? बुद्ध समधंग, बुद्ध धर्म संघ, सॉरी। बौद्ध धर्म का प्रमुख सिद्धांत जो है प्रत्युत प्रत्यय समुत्पाद है। ये सब आप याद रखेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मैंने मार्क किया हुआ है यहाँ पे। अब अगले पेज को देख लेते हैं एक बार क्या है उसमें। दोस्तों अगला पेज अब अगले वीडियो में आएगा। तो हम लोग आठ पेज तक आज कवर कर लिए हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा दोस्तों, और ये सारे पॉइंट्स आप ज़रूर नोट करें, उसका रिवीजन करें, ताकि एग्ज़ाम में किसी तरह की आपको दिक्कत ना हो दोस्तों। ठीक है, इसी के साथ जय हिंद, फिर मिलेंगे सर, कल के वीडियो में अगले पेज के साथ।